Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर इकहत्तर है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सभी वीडियोस को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्रोजेक्टाइल यानी प्रक्षेप्य का उदाहरण है? तो दोस्तों, सबसे पहले जान लीजिए कि प्रोजेक्टाइल क्या होता है। तो प्रोजेक्टाइल जो होता है वो javelin, shot put, discus throw आदि जो फेंकने वाली चीजें हैं उनको किस कोण पर फेंका जाए कि वो अधिकतम दूरी तय करे, इसी को प्रोजेक्टाइल के अंतर्गत रखा जाता है। यानी किसी वस्तु को यदि 45 अंश के कोण पर फेंका जाता है तो वह अधिकतम दूरी तय करती है, और यदि 90 अंश के कोण पर फेंका जाता है तो कोई भी दूरी तय नहीं करती, अर्थात प्रक्षेपण शून्य होता है। तो दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, हवा में फेंकी हुई गेंद। जो दोस्तों जैव यांत्रिक विज्ञान के कुछ मौलिक सिद्धांत सिद्धांतों का खेलकूद के मौलिक कौशलों से सीधा संबंध होता है। उदाहरण के लिए गोला फेंकने वाले को अधिकतम दूरी प्राप्त करने हेतु गोले को धरती से एक विशेष कोण बनाते हुए फेंकना पड़ता है। इस उदाहरण में प्रक्षेप्य सिद्धांत लागू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही है? डिस्कस थ्रो का क्षेत्रक कोण चौंतीस दशमलव नौ दो अंश होता है। दूसरा है साठ, पहला है डिस्कस थ्रो का क्षेत्रक कोण चौंतीस दशमलव नौ दो अंश होता है, ये तो सही है दोस्तों। डिस्कस थ्रो का जो क्षेत्रक कोण होता है चौंतीस बानवे होता है। एंड दोस्तों discus throw, shot put and hammer throw, इन तीनों का जो सेक्टर का कोण होता है फेंकने का वो चौंतीस बानवे ही होता है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। एंड दूसरा है शॉट पुट का क्षेत्र कोण 45 अंश होता है, ये गलत है। पुरुष डिस्कस का व्यास पैंतालीस बाईस सेंटीमीटर होता है, तो पुरुष डिस्कस का व्यास जो है दोस्तों 22 सेंटीमीटर होता है।
ये सही है। एंड चौथा है पुरुष डिस्कस का व्यास 20 सेंटीमीटर होता है, गलत है। एंड पांचवा है महिला जेवलिन की लंबाई दो दशमलव दो से दो दशमलव तीन मीटर होता है, ये ऑप्शन सही है। एंड छठवां है महिला जेवलिन की लंबाई दो छः से दो सात होता है, नहीं दोस्तों ये आपका पुरुषों की महिला जेवलिन का लंबाई होता है। तो यहाँ पे कितने ऑप्शन सही हैं, कौन कौन से? तो option number option number B यहाँ पे सही हो जाएगा, एक तीन और पांच। एक में डिस्कस थ्रो का क्षेत्र कोण चौंतीस बानवे अंश है एंड तीन में पुरुष डिस्कस का व्यास बाईस सेंटीमीटर है एंड पांच महिला जेवलिन की लंबाई दो दशमलव दो से दो दशमलव तीन मीटर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुरुष भाले की लंबाई कितनी होती है? दोस्तों पुरुष भाले की लंबाई दो दशमलव छह जीरो से दो दशमलव सात जीरो मीटर होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। वहीं पे महिला भाले का लंबाई पूछेगा तो दो दशमलव दो जीरो से दो दशमलव दो तीन जीरो मीटर हो जाएगा। एंड दोस्तों पुरुष भाले का वजन 800 ग्राम एंड महिला भाले का वजन 600 ग्राम होता है। अन्य महत्वपूर्ण नियमों में यह होता है दोस्तों भाला फेंक में कि भाला एक वृत्त खंड के पीछे से फेंका जाना चाहिए जिसका व्यास, जिसका चाप जो है आठ मीटर होता है। वृत्त खंड के अंत में दो रेखाएं चिन्हित की जाती जानी चाहिए जो उनतीस अंश का सेक्टर बनाए। दौड़ मार्ग 30 मीटर से कम तथा 36.5 मीटर से अधिक लंबा नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है महिला भाला का वजन होता है। महिला भाला का वजन कितना होता है दोस्तों? 600 ग्राम होता है, ठीक है। 800 ग्राम पुरुष भाला का वजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुरुषों के लिए भाले का वजन क्या होता है? तो 800 ग्राम, ठीक है, पुरुषों के लिए 800 ग्राम, महिला के लिए 600 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुरुष वर्ग के भाला प्रक्षेपण हेतु भाला की अधिकतम लंबाई कितनी होती है? जैसा कि दोस्तों भाला पुरुष के लिए भाला की लंबाई दो दशमलव छह जीरो से दो दशमलव सात जीरो होता है, तो अधिकतम क्या हो जाएगा? दो दशमलव सात जीरो मीटर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हिच किक विधि किस इवेंट की तकनीक है? तो हिच किक विधि लंबी कूद की तकनीक है। दोस्तों लंबी कूद में तीन स्टाइल का प्रयोग किया जाता है। हिच किक स्टाइल जिसे साइकिलिंग विधि बोला जाता है, and hang style and shell style. तो इसको याद कर लीजिए क्योंकि हर बार अलग अलग पूछ सकता है। Hitch kick, hang style, shell style, ये आपके लंबी कूद में स्टाइल है। एंड दोस्तों ऊंची कूद में कौन कौन से स्टाइल का प्रयोग होता है? सीजर शैली, Western roll, straddle roll and Fosbury flop, ये चार विधियां प्रयोग होता है ऊंची कूद में। एंड दोस्तों शॉट पुट में कौन सा प्रयोग होता है विधि? प्राचीन शैली जिसे ऑर्थोडॉक्स स्टाइल कहते हैं, पेरियो ब्रायन स्टाइल दूसरा, एंड तीसरा डिस्को पर जो आधुनिक स्टाइल है, इन तीन पुट में। एंड थ्री कूद यानी ट्रिपल जंप में भी तीन विधियों का प्रयोग किया जाता है, flat technique, steep technique and मिश्रित टेक्निक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार गुणे सौ मीटर रिले दौड़ में किसी टीम के एथलीट द्वारा प्रथम फाउल स्टार्ट किया जाता है, तत्पश्चात अन्य टीम का एथलीट दूसरा फाउल स्टार्ट करता है, तो क्या निर्णय होगा? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, दूसरा फाउल स्टार्ट करने वाली टीम को आउट करेंगे। अन्य महत्वपूर्ण नियम इसमें है दोस्तों कि सभी स्प्रिंट दौड़ों के सभी नियम, जो स्प्रिंट दौड़ों के रूल्स होते हैं वही रूल्स रिले दौड़ में लागू होते हैं। एंड चार गुणे सौ मीटर रिले दौड़ आरंभ से अंत तक लेनों में ही दौड़ी जाती है और संपूर्ण रिले दौड़ में जो बेटन होता है वो हाथ में ही लेना होता है, बेटन को किसी भी स्थिति में फेंकना नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंकर धावक का संबंध है। तो दोस्तों एंकर धावक का किससे संबंध है? रिले दौड़ से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है किस चीज से संबंधित है? तो लंबी कूद से। अंजू बॉबी जॉर्ज किससे संबंधित है? लंबी कूद से। अंजू बॉबी जॉर्ज लंबी कूद से संबंधित हैं। उन्होंने वर्ष 2003 में पेरिस में आयोजित विश्व athletics चैंपियनशिप में लंबी कूद में कांस्य पदक जीतकर इतिहास रचा था। एंड दोस्तों इसके अलावा कौन कौन से लंबे कूद में है? Jesse Owens, Bob Beamon, Mike Powell, TC Yohannan, Carl Lewis, Suresh Babu and K Prem Kumar आदि लंबी कूद के अन्य प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंजू बॉबी जॉर्ज किस खेल से रिलेटेड है दोस्तों? तो यहाँ पे लंबी कूद ना देख करके athletics लिख दिया है, तो athletics यहाँ पे ऑप्शन सही होगा, option number D. Next question है, सीमा पुनिया किस खेल से संबंधित हैं? तो दोस्तों सीमा पुनिया किससे संबंधित है? ये चक्का फेंक यानी डिस्कस थ्रो से संबंधित है। तो ये आता किसमें है? जंपिंग थ्रोइंग इवेंट, ये athletics में आता है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, एथलेटिक। दोस्तों सीमा पुनिया जो है athletics खेलों से संबंधित हैं। इन्होंने डिस्कस थ्रो में प्रतियोगिता में वर्ष 2014 के एशियन खेलों में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था और 18वें एशियन खेलों में सीमा ने डिस्कस थ्रो स्पर्धा का कांस्य पदक जीता था। 2014 के एशियन गेम में स्वर्ण पदक, 18वें एशियन गेम 2018 में कांस्य पदक जीती है सीमा पुनिया जी डिस्कस थ्रो में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णा पुनिया का संबंध है, तो कृष्णा पुनिया का भी संबंध है तस्तरी फेंक यानी कि डिस्कस थ्रो से। इन्होंने 2006 में दोहा एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीता तथा 2010 में जो दिल्ली में राष्ट्रमंडल खेल आयोजित हुआ था उसमें स्वर्ण पदक जीता था कृष्णा पुनिया ने। एंड दोस्तों राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली वह पहली भारतीय महिला एथलीट भी है कृष्णा पुनिया। एंड दोस्तों 2018 में संपन्न राजस्थान विधानसभा चुनाव में सादलपुर असेंबली में जीत हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कृष्णा पुनिया संबंधित हैं, तो किस किस खेल से संबंधित है? जैसे कि डिस्कस थ्रो से संबंधित है तो डिस्कस थ्रो किसमें आता है? athletics में, तो athletics से रिलेटेड है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वह एशियाई खेल जिसमें पीटी उषा चार स्वर्ण पदक जीतकर उड़न परी कहलाई, तो कौन सा एशियाई खेल था दोस्तों? 1986 का सियोल एशियन गेम्स में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। पीटी उषा ने वर्ष 1986 के सियोल एशियन गेम्स में 200 मीटर, 400 मीटर एवं 400 मीटर बाधा दौड़ और चार सौ चार गुणे चार सौ मीटर रिले दौड़ में स्वर्ण पदक प्राप्त करके इतिहास रचा और उड़न परी के नाम से विख्यात हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पीटी उषा निम्नलिखित में से किससे विशेष रूप से संबंधित है, यानी कि किसके रूप में वो ज्यादातर जानी जाती हैं, किसमें ज्यादा प्रसिद्ध है वो? तो दोस्तों 400 मीटर बाधा दौड़ के नाम से पीटी उषा का नाम ज्यादा विशेषतर लिया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। और दोस्तों 400 मीटर बाधा दौड़ का सेमीफाइनल जीतकर वे ओलंपिक प्रतियोगिता के फाइनल में पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन गर्ल किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो गोल्डन गर्ल किसकी आत्मकथा है दोस्तों? पीटी उषा की। और पीटी उषा को पायोली एक्सप्रेस एवं उड़न परी के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने इनको उन्नीस सौ तिरासी में अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय फ्लाइंग सिख कौन है? तो दोस्तों फ्लाइंग सिख किसे बोला जाता है? मिल्खा सिंह को। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अविभाजित भारत में जन्मे मिल्खा सिंह का नाम भारत के प्रतिष्ठित धावकों में सम्मिलित किया जाता है। इन्होंने ही इन्हें ही मतलब फ्लाइंग सिख यानी उड़न सिख के नाम से जाना जाता है। इन्होंने उन्नीस के एशियाई खेलों में 200 मीटर और 400 मीटर में स्वर्ण पदक जीते और उन्नीस के ही कॉमनवेल्थ यानी राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक भी इन्होंने प्राप्त किया। यानी आपको ध्यान ये रखना है कि उन्नीस सौ अंठावन के एशियाई खेलों में भी एंड उन्नीस सौ अंठावन के जो कॉमनवेल्थ गेम यानी राष्ट्रमंडल खेल हुआ था उसमें भी दोनों में इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय उड़न सिख को का क्या नाम है? तो मिल्खा सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह जुड़े हुए हैं, किससे जुड़े हुए हैं दोस्तों? 100 मीटर दौड़ से कि 200 मीटर दौड़ से कि 400 मीटर दौड़ से कि 800 मीटर दौड़ से? जैसा कि आप सबको पता होगा इन्हों ये 200 मीटर दौड़ और 400 मीटर दौड़ से जुड़े हुए हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी और सी दोनों सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक जॉनसन किस खेल से रिलेटेड है? तो दोस्तों माइक जॉनसन athletics से रिलेटेड है। ये माइक जॉनसन अमेरिकी एथलीट है। इन्होंने अमेरिका में चार तथा विश्व चैंपियन में चार आठ स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विजय सिंह चौहान किस खेल से संबंधित हैं? तो विजय विजय सिंह चौहान जो है athletics से रिलेटेड है, संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। वो भी विजय सिंह चौहान athletics के डेकाथलॉन से संबंधित है, ये आप विशेष रूप से ध्यान रखिएगा। डेकाथलॉन से विजय सिंह चौहान संबंधित है। इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। athletics में सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है? गुरुबचन सिंह रंधावा है। athletics में सर्वप्रथम अर्जुन पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है? गुरुबचन सिंह रंधावा हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी एस चौहान किस खेल से संबंध रखते हैं? वी एस चौहान यानी विजय सिंह चौहान किस खेल से? डेकाथलॉन से। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौरासी के ओलंपिक खेलों में ट्रैक और फील्ड स्टार कार्ल लुईस ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इन्होंने चार स्वर्ण पदक जीता था। किस किस इवेंट में? उन्नीस सौ चौरासी के ट्रैक एंड फील्ड स्टार कहे जाने वाले इन्होंने चार स्वर्ण पदक 100 मीटर व 200 मीटर दौड़, चार गुणी सौ metre relay race and long jump में प्राप्त किए थे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी स्प्रिंट दौड़ों में एक स्टार्टर का उपयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? क्राउच स्टार्ट का। दोस्तों छोटी दूरी की दौड़ों जिसे स्प्रिंट दौड़ कहा जाता है, स्प्रिंट रेस यानी कम दूरी की दौड़ें होती हैं, जैसे 100, 200, 400 मीटर दौड़ एंड चार गुणे सौ मीटर रिले रेस, चार गुणे चार सौ मीटर रिले रेस, इस प्रकार की दौड़ों को बैठकर स्टार्ट किया जाता है, जिसे सिटिंग स्टार्ट या क्राउच स्टार्ट कहा जाता है।
ऐसी दौड़ों में स्टार्टिंग ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है, जिससे एथलीट को अच्छा स्टार्ट लेने में काफी मदद मिलती है। क्राउच स्टार्ट लेते समय स्टार्टर तीन संकेत देता है, कौन कौन सा? On your marks, set and gun start, यानी गो। क्राउच स्टार्ट तीन प्रकार का होता है, bunch bullet start, medium start, elongated start. यानी ये दोस्तों स्प्रिंट दौड़ों में क्राउच स्टार्ट का प्रयोग यानी सिटिंग स्टार्ट का प्रयोग किया जाता है। एंड दोस्तों जो मध्यम दूरी और लंबी दूरी की दौड़ें होती हैं उसमें स्टैंडिंग स्टार्ट का प्रयोग किया जाता है और उसमें दो ही कमांड दिया जाता है, on your marks and go, set का नहीं दिया जाता है। तो दोस्तों ये था आज का, आज के प्रश्न। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। एंड दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस पे बने रहिए मेरे चैनल पे, जिससे आपको सभी प्रकार के वीडियोज मिलते रहेंगे। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।